Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम बना रहे हैं डबल फ्रिल वाला baby frock. इसकी कटिंग और stitching मैं आपको बताऊं बहुत ही आसान तरीके के साथ। तो हमने कपड़ा लिया है, कपड़े को डबल कर लिया है। इसकी लेंथ है ऊपर जो चोली है उसकी इलेवन। अब हम इसको चार लेयर में फोल्ड करेंगे। ये हमने लिया है सेवन, फिटिंग में है इसका सिक्स, तो वन इंच इसका हम सिलाई मार्जिन रखेंगे। यहाँ पे हम मार्किंग करेंगे टू इंच पे, ये गले का है, उसके आगे बढ़ाएंगे शोल्डर के लिए टू पॉइंट फाइव इंच और नीचे आर्म होल की डीप हम लेंगे फोर इंच। इसके बाद हम यहाँ गले की डीप लेंगे टू पॉइंट फाइव इंच और इसको यहाँ से राउंड देंगे आर्म होल में भी। और जो राउंड देने के बाद ये जो मार्किंग है उसके ऊपर से अब हम कपड़े को कट करेंगे। फ्रेंड्स, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले प्लीज़, एंड वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट करके भी बताएं कि आपको मेरी इजी वीडियोस कैसे लगते हैं। अब हम इसके नीचे का घेर है उसके लिए कपड़ा लेंगे, तो इसकी लेंथ मैं यहाँ पे लूँगी टेन इंच। अब यहाँ से हम इसको तिरछा मिला देंगे। नीचे से कपड़े को कट कर लेंगे। साइड से भी ये कटिंग कंप्लीट है। अब इसकी जो फ्रिल है उसके लिए हम कपड़ा लेंगे। ट्वेंटी थ्री इंच लेंथ है और सेवन इंच इसकी विड्थ है। ये हमें चार पीस लेने हैं। अब हम इसकी stitching स्टार्ट करते हैं। पहले चोली वाला एक हिस्सा लेंगे हम और इसमें एक तिरछी पट्टी लेंगे। यहाँ पे कलर कॉम्बिनेशन में वाइट अच्छा बैठ रहा है तो मैंने यहाँ पे वाइट लिया है। अब इसको अटैच कर लेंगे, उल्टी साइड में अटैच करके इसको सीधी साइड में मोड़ देंगे। दोनों में ऐसे ही करने के बाद फिर हम जो इसकी फ्रिल है उस पर भी वाइट कलर की पाइपिंग निकालेंगे, पट्टी अटैच करके इधर से सिलाई लगा लेंगे। पाइपिंग लगाना मैंने पहले भी काफ़ी बार आपको बताया हुआ है, तो आप मेरे और वीडियो देख लें अगर इसमें आपको क्लियर नहीं हुआ है तो। अब हम इसका नीचे का घेर वाला हिस्सा है वो जोड़ेंगे। उससे पहले ये ऊपर का हिस्सा है, इधर नीचे वाला हिस्सा है, तो इसको नीचे वाले हिस्से को थोड़ा सा फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। सिलाई करने के बाद अब हम इसकी फ्रिल वाली पट्टी अटैच करेंगे।
पहले हम ऊपर की साइड में करेंगे, छोटी छोटी प्लेट्स डालते हुए इसको सिल लेंगे। अब हम दूसरे वाली अटैच करेंगे, उसके लिए ये जो पहले वाली फ्रिल है उसके नीचे टू इंच अंदर की साइड दबाएंगे, या फिर जैसे मैं पट्टी फोल्ड करके दिखा रही हूँ ऐसे करेंगे और निशान लगा लेंगे और दूसरी वाली फ्रिल पट्टी यहाँ पे अटैच कर देंगे। इसमें भी ऐसे छोटी छोटी प्लेट्स डाल लेंगे। ये कंप्लीट हो गया है। सेम दूसरे में भी हम ऐसे ही करेंगे। और अब इसके ऊपर जो ऊपर वाला हिस्सा है उसको सिल देंगे। ये एक साइड की सिलाई कंप्लीट हो गई है। ऐसे ही दूसरी साइड वाले हिस्से को भी हम सिल करके तैयार कर लेंगे। अब दोनों को एक दूसरे के ऊपर रख के राइट साइड अंदर लेंगे और इसके शोल्डर्स की सिलाई कर देंगे दोनों की। उसके बाद हम करेंगे साइड की सिलाई। जो इसके फिटिंग है बिल्कुल वहाँ से नीचे तक इनको सीधा कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर हमारा baby frock बनकर।